दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan में आपका स्वागत है। शिक्षा जगत से बहुत बड़ी खबर है और higher education से संबंधित है, उच्च शिक्षा से। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जो भारत सरकार की संस्था है, कहने के लिए स्वायत्तता भी है थोड़ी, लेकिन उसने एक बहुत दिलचस्प फैसला किया है और ये दिलचस्प फैसला, इसके बहुत जबरदस्त इम्प्लीकेशंस हैं। यह बहुत बड़े स्तर पर समूचे उच्च शिक्षा क्षेत्र को प्रभावित करेगा। देश के हजारों लाखों उच्च शिक्षा प्राप्त जो लेक्चरशिप के लिए, प्रोफेसरशिप के लिए, एसोसिएट प्रोफेसरशिप के लिए अभ्यर्थी हैं, जो लाइन लगाकर इस देश में इंतजार कर रहे हैं अपनी अपनी नियुक्तियों का, या यूनिवर्सिटी में जो पढ़ा रहे हैं और प्रमोशन के लिए जिनका लंबा इंतजार है, उन सबको प्रभावित करेगा। और सबसे बढ़कर जो एक क्वालिफिकेशन आधारित, दक्षता आधारित, प्रोफेशनलिज्म आधारित, सीनियरिटी आधारित जो एक प्रक्रिया है नियुक्ति की या प्रमोशन की, उसको भी प्रभावित करेगा। यह फैसला है कि अपने देश के विश्वविद्यालयों में अब प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस, याद रखिए, प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस नाम से प्रोफेसरों की नियुक्ति की जाएगी और जो समूची सैंक्शन पोस्ट होंगी, जितनी मंजूर की गई रिक्तियां होंगी प्रोफेसर की, उसमें दस परसेंट, टेन परसेंट सिर्फ यही होंगे प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस। ये क्या है? यह है कि उनके लिए कोई क्वालिफिकेशन जरूरी नहीं होगी। अब तक अपने देश में जो एफर्मेटिव एक्शन के विरोधी रहे हैं लोग, वो कहते रहे हैं कि साहब इस देश के उत्पीड़ित समाजों की ओर से नियुक्तियां जब होती हैं उनके, आ, पिछड़े समाजों के लोगों की, तो योग्यता और मेरिट का ख्याल नहीं रखा जाता है और उनको सीट दे दी जाती है सामाजिक शैक्षिक पिछड़ापन के नाम पर। बड़ा आक्रोश कुछ लोग व्यक्त करते रहे हैं इस पर। ये एक अलग बात है कि भारत के विश्वविद्यालयों उच्च शिक्षा में उनका जो रिप्रेजेंटेशन है बहुत कम है। भारत के जो सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्ग हैं, आबादी उनकी बहुत है, लेकिन उच्च शिक्षा में उनका नगण्य, नगण्य रहा है रिप्रेजेंटेशन हाल तक और अभी भी है।
तो इस पर तो आक्रोश व्यक्त किया जाता रहा है कुछ लोगों द्वारा, विशिष्ट लोगों द्वारा, जिनकी समाज में भले ही संख्या कम हो, लेकिन जिनका उच्च शिक्षा में डोमिनेंस है। लेकिन इस बात पर अब वो क्या कहेंगे, क्या करेंगे? सरकार में जो बैठे लोग हैं, उन लोगों ने ये तय कर दिया कि योग्यता नाम की कोई चीज़ नहीं और दक्षता नाम की कोई चीज़ नहीं, क्वालिफिकेशन का कोई मतलब नहीं, पीएचडी की कोई दरकार नहीं। अलग अलग क्षेत्रों में काम करने वाले लोग, चाहे वो जिस क्षेत्र में भी हों, वो सेवा क्षेत्र में हो सकते हैं, वो डिफेंस क्षेत्र में हो सकते हैं, किसी को भी भारत सरकार चाहे, यानी जो विश्वविद्यालयों का निज़ाम है, जो ज़ाहिर है भारत सरकार के ही मातहत है, वो जिसको भी चाहेंगे नियुक्त कर सकेंगे टेन परसेंट, यानी सैंक्शन पोस्ट जो होंगी विश्वविद्यालयों में प्रोफेसर की, उसके टेन परसेंट सीटें वो नियुक्त कर सकेंगे ऐसे लोगों को, और ये उनकी अपनी मर्जी कि किनको वो करें। भारत के विश्वविद्यालयों में या हमारे higher education में ये प्रावधान अलग ढंग से पहले भी रहा है कि विशिष्ट लोग जो अलग अलग क्षेत्रों के गणमान्य लोग हों, वह बगैर निर्धारित योग्यता के प्रोफेसर बन सकते हैं। जैसे अपने देश में हजारी प्रसाद द्विवेदी जैसे हिंदी के बहुत बड़े विद्वान थे, लेकिन वो पीएचडी नहीं थे, उनको प्रोफेसर नियुक्त किया गया था। बहुत सारे ऐसे लोग हैं हमारे दिल्ली विश्वविद्यालय में या दूसरे अन्य विश्वविद्यालयों में, अपने अपने क्षेत्र के अति विख्यात लोग जो हैं, विशिष्ट लोग, उनको नियुक्त करने का प्रावधान UGC के तहत रहा है। लेकिन ऐसा प्रावधान दुनिया के किसी विश्वविद्यालय में नहीं होगा जो न तो किसी क्षेत्र में अति विशिष्ट गणमान्य विद्वान है, बिल्कुल नहीं है, लेकिन फिर भी वो विश्वविद्यालय में प्रोफेसर बन सकता है भारत के। चमत्कार हो जा, होने जा रहा है। इसका क्या मतलब है? अब इसके इंप्लीकेशन आप देखिए। इसका इंप्लीकेशन है कि जो लोग विश्वविद्यालयों में पढ़ा रहे हैं, चाहे जिस जाति धर्म जिस बिरादरी के हों, वो योग्य हैं, दक्ष हैं, सक्षम हैं, पीएचडी हैं, डीलिट हैं, डीएससी हैं, उनकी नियुक्तियाँ प्रोफेसर पर हो या ना हो, लेकिन बाहर के लोग ले दी, ले लिए जाएँगे। लेटरल एंट्री, और लेटरल एंट्री भी ये बिल्कुल नहीं देखा जाएगा कि वो क्या हैं, उनकी क्या क्वालिफिकेशन है। वो एक बड़े व्यापार में हैं, व्यापारी हैं, वो भी नियुक्त किए जा सकते हैं।
तो माना यह जा रहा है, बहुत सारे एक्सपर्ट मान रहे हैं जो higher education के हैं, कि ये निश्चित रूप से एक खास ढंग की सोच और वैचारिकी रखने वाले लोगों को एक बड़े पैमाने पर विश्वविद्यालयों के उच्च पदों पर उनकी, उनको प्रवेश दिलाने का एक रास्ता खोजा खोज, खोजा गया है और इसके लिए देश के मौजूदा हुक्मरान, मौजूदा जो निज़ाम है, उसने ये योजना बनाई है। मैंने इस बारे में नंदिता नारायण जो बहुत मशहूर एक शिक्षाविद हैं और दिल्ली विश्वविद्यालय शिक्षक संघ डूटा की वो अध्यक्ष रह चुकी हैं, हमने उनसे बात की है। आप उनकी बात सुनें और गुने, सोचें कि क्या क्या होने जा रहा है। आ, ये ये हमारे विश्वविद्यालयों में क्या बचेगा और कैसा तंत्र होगा विश्वविद्यालयों का, भारतीय उच्च शिक्षा की जो स्थिति हो जाएगी ऐसे ऐसे फैसलों के इम्प्लीमेंटेशन से दुनिया के पैमाने पर हमारे विश्वविद्यालय तो वैसे भी नहीं पूछे जाते, अब स्थिति और कितनी खराब होगी।
उर्मिलेश जी, ये जो खबर आज आई है कि UGC ने पॉलिसी अनाउंस कर दी है, जिसको वो प्रोफेसर इन प्रैक्टिस नाम दे रहे हैं, जिसके तहत आपकी फैकल्टी पोजीशंस के 10 परसेंट पोस्ट्स आप ऐसे लोगों को दे सकते हैं जो एकेडमिकली फॉर्मली क्वालिफाइड नहीं है, पीएचडी नहीं है, एमए भी है कि नहीं ये क्लियर नहीं है, और दूसरे दूसरे फील्ड से आ रहे हैं, इंडस्ट्री से और जगह से, और इनको यूनिवर्सिटी अपॉइंट कर सकती है। ये बहुत ही ख़तरनाक खबर है, क्योंकि ऐसे लोगों को हम पहले भी हमारे पास एक पॉलिसी थी कि अगर बहुत ही कोई एमिनेंट म्यूजिशियन है या आर्टिस्ट है तो हम, और ऐसे कोई लोग हैं, हम उनको बिना कोई फॉर्मल क्वालिफिकेशन से प्रोफेसर अपॉइंट कर सकते हैं, लेकिन वो एक्सेप्शन होता था और उसके लिए कोई ऐसे 10 परसेंट का फिगर सेट असाइड नहीं किया जाता था। अब ये जो आ रहा है इसमें बिल्कुल क्लियर नहीं है कि ये क्या मकसद इसका है। ये लैटरल एंट्री का एक और नया तरीका ढूंढा है, और जो लाखों टीचर्स और जो रुके हुए हैं प्रोफेसर बनने के लिए, या लाखों बेरोज़गार हैं जो पीएचडी हैं और एमिनेंटली क्वालिफाइड हैं, उनके आप 10 परसेंट पोस्ट अगर छीन लेंगे तो उनके साथ ये भद्दा मजाक होगा। साथ ही स्टूडेंट्स के साथ भी ये बहुत ही गलत होगा कि ऐसे लोगों के साथ जो क्वालिफाइड नहीं है आप फैकल्टी पोजीशन उनको दे रहे हैं। उनको आप बेशक बुलाइए टॉक्स के लिए, वर्कशॉप्स के लिए, जो अभी भी हम बुलाते हैं, आ, हमें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन एक फुल टाइम पोजीशन उनको देना as a professor to teach a whole course, ये तो बहुत ही गलत होगा और हम इसके बिल्कुल खिलाफ हैं।
हमारी दूसरी जो खबर है दोस्तों, वो वो भी कम हैरत अंगेज नहीं है। हमारे देश के पार्लियामेंटेरियन अब तक ये देखते रह, देखा जाता रहा है कि जब कभी विदेश में जाते हैं तो आमतौर पे कॉन्फ्रेंस में, सेमिनार में, सिंपोजियम में उनको रोका नहीं जाता। क्लियरेंस उनको ज़रूर लेनी पड़ती है भारत सरकार से, अधिकारी हों चाहे पदाधिकारी हों चाहे पार्लियामेंटेरियन हों, लेकिन आमतौर पे रोका नहीं जाता रहा है। लेकिन अभी एक बड़ी दिलचस्प घटना हुई। राज्यसभा में राष्ट्रीय जनता दल के बड़े नेता हैं, उनका नाम है प्रोफेसर मनोज झा। पार्लियामेंटेरियन होने के अलावा, सांसद होने के अलावा वह दिल्ली विश्वविद्यालय में एक महत्वपूर्ण प्रोफेसर भी हैं, किताबें भी लिखी हैं, किताबें चर्चित हैं और उनके भाषण, उनके पार्लियामेंटेरियन जो जो उनका जीवन है, पार्लियामेंटेरियन करियर जो है, उसमें अगर देखें, उनके इंटरवेंशंस जो देखें, वो बेहद प्रखर और बेहद धारदार होते हैं। अनेक महत्वपूर्ण मुद्दों पर उन्होंने जिस तरह का पार्लियामेंट्री हस्तक्षेप किया है, उससे भारत की संसद की गरिमा ही नहीं बढ़ती है, बल्कि पार्लियामेंट्री जो एक एक प्रोसीजर है या जो पार्लियामेंट्री जो एक डिबेट का स्तर है, उसमें इजाफा भी हुआ है। मनोज झा को यही सब उनकी क्वालिटी देखकर पाकिस्तान की एक बहुत मशहूर विद्वान, कानून की जानकार और मानवाधिकार की चैंपियन, जो अक्सर पाकिस्तान की जो सरकार है उसकी मुखालफत करती रही हैं, आलोचना करती रही हैं उसके दमनकारी चरित्र की, तानाशाही की, जब कभी तानाशाही लादी जाती रही है, जब कभी डेमोक्रेसी को पूरी तरह डिरेल किया जाता रहा है और अदरवाइज भी हर तरह के दमन के खिलाफ बोलती रही हैं, वैसी आसमा जहांगीर, उनकी स्मृति में उनका निधन हो गया था चार साल पहले, और उनकी स्मृति में पाकिस्तान में जो आ, वहाँ की जो कुछ संस्थाएँ हैं, उन्होंने मिलकर the role of political parties in upholding democratic rights इस विषय पर कॉन्फ्रेंस आयोजित की है, जो 22 से 23 अक्टूबर को लाहौर में होनी है। आसमा जहांगीर मेमोरियल इस कॉन्फ्रेंस में प्रोफेसर मनोज झा को गेस्ट अतिथि ले, लेक्चर के लिए बुलाया गया और इस पर उन्होंने अपनी इजाज़त दे दी और आयोजकों को बताया कि आ, जैसे ही सहमति मिल जाती है पार्लियामेंट भारत सरकार की यानी विदेश मंत्रालय की, हम अपने टिकट वगैरह के बारे में बताएँगे। लेकिन एक ऐसे विषय पर जो दोनों देशों के हित की बात छोड़िए, पूरे दुनिया, पूरे साउथ एशिया सबके म्यूचुअल इंटरेस्ट में है, और वो ये है कि upholding democratic rights, the role of political parties, इस पर काम, इस पर बोलना, और इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर यानी भारत सरकार के विदेश मंत्रालय ने मनोज झा की जो अर्जी है उसको खारिज कर दिया। इसमें पाकिस्तान सरकार का भी इन्वॉल्वमेंट नहीं था कि वो बुला रही हो। इंडिपेंडेंट डेमोक्रेटिक जो ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की उसके बार जो काउंसिल है, बार एसोसिएशंस वगैरह जो जितने कहे जाते हैं, जितनी संस्थाएं हैं, इसमें आसमा जहांगीर फाउंडेशन है, A G H S legal aid cell है, पाकिस्तान बार काउंसिल है, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, ये ये पाकिस्तान की इनकी ओर से ये, ये कॉन्फ्रेंस है, इनकी एसोसिएशन, इनकी संबद्धता उससे है, लेकिन फिर भी उनको रिफ्यूज़ कर दिया गया परमिशन। तो ये हाल है बंदिशों का कि कैसे आ, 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 जो अपने देश में आ, आने जाने की, बोलने की, एक दूसरे को समझने की, ये सारी की सारी प्रक्रिया ठप कर दी गई है, बंदिशों का शिकार हो गई है। ये इस ये घटना इसका उदाहरण है। और दोस्तों, हमारी तीसरी जो कथा है वह भी बहुत ही दिलचस्प है और सवाल उठाती है, चिंता जगाती है। बनारस में माननीय प्रधानमंत्री जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वहाँ एक विश्वविद्यालय है BHU के अलावा, बल्कि वहाँ दो विश्वविद्यालय और हैं, एक तो वाराणसी संस्कृत विश्वविद्यालय है और दूसरा है kashi vidyapith, बहुत मशहूर विश्वविद्यालय है। तो kashi vidyapith में पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट के एक गेस्ट लेक्चरर, अतिथि व्याख्याता, दलित समाज से आते हैं, पढ़े लिखे ही नहीं हैं, बहुत सुयोग्य हैं, पीएचडी किया है उन्होंने और गेस्ट टीचर अभी तक हैं। ऐसे लोगों को तो प्राथमिकता मिलनी चाहिए जो दलित समाज से आते हैं, स्ट्रगल बहुत करके पढ़ाई लिखाई की है और कम से कम कंफर्म व्याख्याता बनने के बजाय, लेक्चरर बनने के बजाय उनको अतिथि के रूप में लटकाए रखा गया। और वो अतिथि जो लेक्चरर हैं पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट के हैं, कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह काफ़ी उन्होंने ठीक से पढ़ा है, समझाते भी हैं छात्रों को बहुत अच्छे ढंग से। उनके बारे में जो हमने पता किया, उनका नाम है मिथिलेश कुमार गौतम। अब ये मिथिलेश कुमार गौतम खबर में क्यों हैं? बहुत ही सहज साधारण आदमी है, लेकिन खबर में है।
उत्तर प्रदेश में तो जो कुछ एक अखबार है उन्होंने तो छापा ही है, लेकिन अंग्रेजी के भी कुछ एक अखबारों ने उनके बारे में उनके साथ घटी एक घटना की खबर छापी है। मैंने संपर्क किया मिथिलेश कुमार गौतम से और मैंने डिटेल भी उनसे पूछा कि भाई कैसे ऐसा हुआ। हुआ ये कि kashi vidyapith ने उनको अतिथि लेक्चरर से कंफर्म लेक्चरर बनाने की प्रक्रिया शुरू करने के बजाय उनको नौकरी से ही बाहर कर दिया। यानी जो टेम्पररी एक अरेंजमेंट है उससे ही बाहर कर दिया। क्या कसूर किया उन्होंने? उनका कसूर बस ये था कि वो फेसबुक या सोशल मीडिया के किसी अन्य प्लेटफॉर्म पर लिखते रहते हैं और उन्होंने बीच में लिखा कि अपने समाज की जो स्त्रियां हैं उनको भारत के संविधान को भी पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए, हिंदू कोड बिल को ज़रूर पढ़ना चाहिए संविधान के बारे में पढ़ते समय, और हिंदू कोड बिल को पढ़ने से, उसके खास उसकी डिबेट को पढ़ने से बहुत अच्छा होगा ज्ञान और सूचना के स्तर पर। ये सब बातें उन्होंने लिख दी। ये बातें हो सकता है कहते भी रहे हों, और अगर कहते हैं तो इसमें कोई गुनाह नहीं है, संविधान की बात कर रहे हैं। लेकिन इसी लाइन पर, इसी लाइन को लिखने के कारण उनको नौकरी से बाहर, गेस्ट टीचर से बाहर, क्योंकि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने कंप्लेन कर दिया था कि वो धार्मिक भावना भड़का रहे हैं या धार्मिक स्तर पर जो लोग कर्मकांड करते हैं या जो प्रैक्टिस करते हैं उस पर कुठाराघात कर रहे हैं वगैरह वगैरह, और न जाने क्या उसमें कहा। लेकिन जो खबर है उस खबर में छपा है अखबारों में कि एबीवीपी ने कंप्लेन किया था और इसी के आधार पर उन पर ये फैसला हुआ, उन पर ये कार्रवाई हुई। हमने मिथिलेश कुमार गौतम से जब संपर्क किया तो उन्होंने ये बात कही, आप सुने उनकी बात।
मेरे एक फेसबुक पोस्ट से, जिस पर कि मैंने सिर्फ दो लाइन लिखी है महिला के संवैधानिक अधिकार एवं हिंदू कोड बिल के लिए, जिससे कुछ सवर्ण मानसिकता के बच्चे उसे धर्म आधार एवं जातिगत आधार देकर मुझे गाली गलौज करते हैं, मेरे विभागाध्यक्ष के पास जाकर मुझे निकलवाने की बात करते हैं, अंततोगत्वा वाइस चांसलर के पास जाकर और मेरे उस पोस्ट को दिखाकर और एक दूसरी एडिट पोस्ट बनाकर वाइस चांसलर के पास दिखाकर मुझे as a political science department, as a university से निष्कासित करवा देते हैं। साथ ही साथ मेरा कैंपस में प्रतिबंध भी कर देते हैं कि इनको कैंपस में आना ही नहीं है।
आ, ये एक सोची समझी रणनीति के तहत सारी आ, सारे काम किए जा रहे हैं और मात्र दो से तीन घंटे के नाटकीय रवैये को देखकर या हम कह सकते हैं कि नाटकीय आधार पर एकदम से सोची समझी साजिश के तहत जानबूझकर मुझे निकलवा दिया जाना और कैंपस प्रतिबंध कर दिया जाना एकदम से अन्यायपूर्ण है और इसके लिए मैं न्याय की डिमांड करता हूँ। और ये सब वही बच्चे हैं जो हर साल kashi vidyapith में किसी न किसी प्रोफेसर को टारगेट बनाते रहते हैं। हर साल उनका टारगेट एक नया प्रोफेसर होता है जिसको कि वह मारते पीटते हैं और इन छात्रों पे कोई कार्रवाई नहीं होती, आज तक कोई निलंबन या कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।